हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key eight six में। और ये वीडियो हो सकता है आप लोगों को किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे, मैं दोनों ही बिहाफ में बात करना चाहूँगा यहाँ पर। और ये Supreem Court जो है ना, ये कोई सरकार नहीं है जिससे कि आप लड़ सकते हैं, हम लड़ सकते हैं या कोई और लड़ सकता है। ये हमें जो है ना अपने संविधान में सब सर्वे सर्वा माना गया है इसको, यानी कि इनका आदेश जो है फाइनली होगा, ये जो आदेश दिए हैं वही होगा। अब इन्होंने जो आदेश दिया है कि एन सी टी ई का जो गाइडलाइन है हमारा दो हज़ार अठारह का, उसको हम खारिज करते हैं। और यहाँ पर जो भी अभ्यर्थी हैं, जो कि b.ED अभ्यर्थी हैं, वो क्लास वन से फाइव में जो है आते हैं, उनको हम लोग यहाँ से निरस्त करते हैं। बस ये इतनी बात कही गई है यहाँ पे। अब यहाँ पर जो है चीज़ें हमारे संविधान में और भी हैं कि अगर यहाँ पर कोई आदेश पारित हो जाता है यहाँ पर, तो उस आदेश को जो है अध्यादेश लाकर बदला जा सकता है। ये चीज़ें हैं, ये हो सकती हैं, या फिर यहाँ पर जो है पुनर्विचार किया जा सकता है इस आदेश पे। अब ये डिपेंड करता है कि ये किस बेंच पे सुना गया है, डबल बेंच या यहाँ पर सिंगल बेंच पे। तो अब ये बताया जा रहा है कि ये डबल बेंच पे ही आदेश आया हुआ, तो यानी कि इसमें पुनर्विचार करने के यहाँ पे मामले बहुत कम है। अब लेकिन यहाँ पर ये छात्र भी, ये सभी छात्र क्या सरकारें सोच रही हैं जो कि अन्य अन्य राज्यों से हैं, उनको एक अधिकार है कि वो अपना अध्यादेश लाकर इसमें कुछ बदलाव करके जो है ये इनके लिए, इन छात्रों के लिए जिन्होंने दो हज़ार अठारह से तेईस के बीच में अपना b.ED कंप्लीट किया है, उनके लिए कुछ ना कुछ रास्ता निकालें, ये सरकारें सोच रही हैं। और उसी में एक सरकार यहाँ पर है जो कि बिहार की है, जहाँ पर एक लाख सत्तर पचहत्तर हज़ार जो है वैकेंसी निकली हुई है, इनके एग्ज़ाम ले लिए गए हैं, इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है और अब रिजल्ट भी आने वाला है। लेकिन इन्होंने, इनके जो बी पी एस सी के चेयरपर्सन हैं, उन्होंने एक अपडेट दिया है, अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला है कि देखिए हमने एग्ज़ाम लिया है, वो हमारा अधिकार था, चूँकि हम लोगों ने गाइडलाइन ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस के पहले नोटिफिकेशन निकाला है, ठीक है। अब उसके बाद जो है उनका ये कहना है कि इसके रिजल्ट पे हमारा अधिकार नहीं होगा, ये बातें कही गई हैं। अब ये मामला जो है ना एक छत्तीसगढ़ का सामने आता है, चूँकि ये मामला तो देखिए अगर देखा जाए ना तो ये मामला आपका राजस्थान कोर्ट का है। यहाँ पे अगर आप सारी चीज़ें पढ़िएगा, ये कल का नोटिफिकेशन है, ये सब मामला जो है ना राजस्थान कोर्ट से उठा था। राजस्थान कोर्ट ने यहाँ पर b.ED अभ्यर्थियों को एक से पाँच तक के लिए आवेदन करने के लिए मना कर दिया था, क्लास वन टू फाइव के लिए। तो ये मामला जो गया Supreem Court में, जब b.ED अभ्यर्थी लेकर गए यहाँ पे याचिकाकर्ता इनके, तो वहाँ पे इसको भी बरकरार रखा गया। अब मामला उठा छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ में ये बातें उठी तो छत्तीसगढ़ में भी ये चीज़ें जो है बोला गया कि आप जो है यहाँ से हाईकोर्ट ने आदेश दिया कि हम लोग जो है ये आदेश नहीं देते हैं एक से पाँच वालों को यहाँ पार्टिसिपेट करने का। लेकिन जब मामला Supreem Court गया और वहाँ पर एक बात रखी गई कि जो छात्र दो हज़ार अठारह से दो हज़ार तेईस के बीच में b.ED कर रखे हैं उनकी गलती क्या है ये आप बताएं। मतलब कि ये गलती इनकी क्या है कि इन इन्होंने तो अपना b.ED किया है, इस बीच में जो भी लोग हैं इन्होंने जो अपना b.ED किया है वो तो सरकार के सरकारी आदेश के अनुसार किया है, जो कि एन सी टी ई ने ही कहा है। तो अगर एन सी टी ई इनका खामियाजा कैसे यहाँ पे भरेगी, ये पहली चीज़ यहाँ पे इसको क्लियर किया जाए। तो ये मामला जो है यहाँ पर निकल कर आया कि आ, अच्छा इसके ऊपर अध्यादेश लाया जाए और उसको बदलाव किया जाए। लेकिन अभी जो मामला है Supreem Court के पास ही है और अभी भी इसका फैसला नहीं दिया गया है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ये फाइनल हो गया है कि दो हज़ार अठारह से तेईस वाले जो हैं b.ED अभ्यर्थी वो उनके ऊपर ये नियम लागू नहीं होगा, लेकिन जो दो हज़ार तेईस के बाद b.ED करेंगे वो एक से पाँच की कक्षा में नहीं बैठ सकेंगे, या उससे पहले वाले जो हैं दो हज़ार अठारह से पहले वाले वो भी नहीं। तो ये नियम आप लोगों का बनाया हुआ। अब यहाँ पे जो है फैसले भी आपके हो रहे हैं, खारिज भी आप ही लोग कर रहे हैं, तो आखिर छात्र जाए कहाँ? छात्र जो b.ED अभ्यर्थी है वो तो परेशान है ना, उनका तो पैसा लग गया, आखिर वो जाए कहाँ? तो उसी चीज़ को लेकर ये बातें रखी गई जब ये मामला छत्तीसगढ़ का जो है आया, हाई कोर्ट का मामला Supreem Court में। अब एक नोटिफिकेशन देखिए जारी किया गया है। ये नोटिफिकेशन आया दोस्तों कल, यानी कि कल नहीं अट्ठाईस अगस्त का ही है, लेकिन कल इसको ऑफिशियल वेबसाइट पे इसको डाला गया। अब इस चीज़ को मैंने यहाँ पे जो है ना एक यहाँ पे एक हिंदी ट्रांसलेट करके इसका अपडेट दिया गया है। जो बातें यहाँ पे लिखी गई है वो मैं आपको थोड़ा समझाने का प्रयास करता हूँ। बिहार की वैकेंसी चल रही है एक लाख पचहत्तर हज़ार की, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसको क्या कहा गया इस बात को लेकर उसको ऊपर हम लोग फोकस करेंगे। वर्तमान में याचिका जो है याचिकाकर्ता द्वारा अधिकार संख्या जो है, अधिकार जो हमारा धारा है, जो अनुच्छेद है हमारा तेईस एक के तहत किए गए हैं। यह केंद्र सरकार निर्देश के संदर्भ में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद यानी कि एन सी टी ई के द्वारा जो रूल है, जो दिनांक है अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह की अधिसूचना को अमान्य करते हुए या अमान्य करने की मांग करते हुए दायर की गई है। तो ये जो है एन सी टी ई का द्वारा जो दिनांक छब्बीस सॉरी अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह का जो अधिसूचना है इसको अमान्य करते हुए यहाँ पे दायर किया गया। मतलब इनका कहना है कि आखिर बिहार में इतनी बड़ी वैकेंसी आई हुई है, उसमें कैसे अलाउ किया गया है b.ED अभ्यर्थियों को, तो उसको रद्द किया जाए। तो बच्चों को यहाँ पे देखिए जो हमारा तेईस जो एक है हमारा आर्टिकल, ये हमें ये बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा देने का अधिनियम है, दो हज़ार नौ में लाया गया था। इस अधिसूचना में दोस्तों तेईस अगस्त दो हज़ार दस की पिछली अधिसूचना में कुछ संशोधन पेश किए गए हैं, जिसमें कि प्राथमिकी और उच्च प्राथमिकी दोनों स्तरों पर शिक्षकों के लिए आवश्यक योग्यता निर्धारित की गई है। आप लोग इसको भी जाके पढ़ सकते हैं।
ठीक है, अब संशोधन हुआ, अधिसूचना सारा यहाँ पर लेकर आया गया। बीएड धारक अभ्यर्थी हैं यहाँ पे, जो कि अब दो हज़ार अठारह से लेकर जो दो हज़ार तेईस के बीच में सरकारी आदेश के अनुसार जो है अपना बीएड कंप्लीट करते हैं। डिग्रीधारी कुछ अन्य आवश्यकताओं को पूरा करने के अधीन प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षकों के रूप में नियुक्त होने के हकदार होंगे। ये अधिनियम दो हज़ार जो है हमारा पहले का है, है ना, दो हज़ार अठारह का है, तो इसमें जो है नियुक्त होने के हकदार होंगे। लेकिन अब आगे जो है अपडेट यहाँ पे आता है कि इस न्यायालय ने, है ना, इस न्यायालय ने दो हज़ार तेईस की सिविल अपील संख्या जो है पचास अड़सठ में एस एल पी संख्या जो है ये हमारा है, जिसमें कि उत्पन्न फैसले में देवेश शर्मा बनाम भारत संघ और अन्य शीर्षक दिया गया है, जिसे दिनांक ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को उक्त अधिसूचना को निरस्त करने हेतु निर्देशित किया गया। यानी कि ये जो एन सी टी का गाइडलाइन को खारिज कर दिया गया Supreem Court में, देवेश शर्मा बनाम भारत संघ अन्य शीर्षक। अब इस निर्णय के द्वारा इस न्यायालय ने उक्त अधिसूचना को रद्द करने के साथ साथ यहाँ पे रद्द करने के राजस्थान उच्च न्यायालय के निर्णय को बरकरार रखा। यानी कि बीएड अभ्यर्थी जो हैं अभी तक यहाँ से बाहर हैं एक से पाँच तक। ठीक, अब हम इस रिट याचिका में उक्त निर्णय का अनुपात लागू करते हैं। ये बातें यहाँ पे लिखी गई हैं इनके द्वारा, इसी आदेश की बात कर रहा हूँ। लेकिन अब बात होगी बिहार की, क्योंकि देखिए बिहार में वैकेंसी चल रही है, तो वर्तमान याचिका का याचिका को प्रार्थना ए, है ना, प्रार्थना ए के संदर्भ में उसी हद तक अनुमानित दी जाए दी जाती है जो कि एन सी टी के द्वारा अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह को जारी अधिसूचना के संबंध में दिया गया। ठीक है, अब उसको ही हम इस नियम को ही उसके ऊपर चर्चा कर रहे हैं, ऐसी यहाँ पे एक प्रार्थना करती है। परिणामी विज्ञापन और उसके अनुसरण में उठाए गए अन्य कदम भी अमान्य माने जाएंगे। इस याचिका में बिहार राज्य इस न्यायालय के समक्ष एक पक्ष नहीं है, यानी कि बिहार राज्य को कोई पार्टी नहीं है ऐसा कहा गया है। और इस प्रकार हम बिहार राज्य द्वारा जारी अधिसूचनाओं के संबंध में कोई टिप्पणी नहीं करते, ये Supreem Court कहता है। ठीक है, यानी कि ये जो है बिहार सरकार के पक्ष में या बिहार सरकार के जो नियमावली चल रही है उसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं करते हैं, जिसकी वैधता को इस रिट याचिका में चुनौती दी गई है। तो यहाँ पर आ, कुछ छात्रों ने जो इसके लिए चुनौती किया था, इसको यहाँ पर Supreem Court ने साफ साफ मना किया है कि बिहार राज्य के द्वारा जारी जो अधिसूचनाएं हैं उसमें कोई भी टिप्पणी नहीं करते हैं, जिसकी वैधता को इस रिट याचिका में चुनौती दी गई है। अब आगे देखते हैं, लेकिन यह न्यायालय उम्मीद करता है कि बिहार राज्य ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस को दिए गए इस न्यायालय के फैसले को ध्यान में रखेगा। ये एक आदेश है कि आपको ध्यान में रखते हुए ही अपना अध्यादेश लेकर आना है।
या फिर जो भी करना है आपको। लेकिन जो यहाँ पर छात्रों के द्वारा यहाँ पर बिहार राज्य को चुनौती दिया गया, मतलब याचिका के द्वारा, और यहाँ बोला गया कि आखिर यहाँ वैकेंसी इतनी बड़ी कैसे चलाई जा रही है, तो पूरा का पूरा मामला जब यहाँ पढ़ा गया तो राज्य सरकार जो है यहाँ पे, यहाँ की राज्य जो है, बिहार राज्य जो है, इस न्यायालय के समक्ष कोई भी एक बॉडी नहीं है, कोई पार्टी नहीं है ये, है ना। इस प्रकार हम बिहार राज्य द्वारा जारी जो अधिसूचनाएं हैं उसके संबंध में कोई टिप्पणी नहीं करते। क्योंकि अतुल प्रसाद जी ने एक बात शुरुआत में ही कही थी कि बी पी एस सी का जो एग्ज़ाम नियमावली है ये किसी भी हालात में, है ना, यहाँ पे हमारा जो Supreem Court का ऑर्डर आया हुआ है ग्यारह अगस्त वाला, इसको कहीं भी क्षति नहीं पहुंचा रहा है। हम अपना परीक्षा लेने के लिए स्वतंत्र हैं, है ना। हम अपना एग्ज़ाम निकाले हैं, ग्यारह अगस्त से पहले नोटिफिकेशन आया हुआ है, उसके लिए स्वतंत्र है। हाँ, इन्होंने एक बात ज़रूर कहा है कि इसके रिज़ल्ट पर हमारा प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब ये जो रिज़ल्ट है आएगा, बिल्कुल आएगा आप लोग का रिजल्ट, चूँकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है यहाँ पे, तो जैसे रिजल्ट आएगा अब उसके ऊपर जो है बिहार सरकार क्या अध्यादेश लेकर आता है या क्या बदलाव करता है, ये तो देखने योग्य बातें होंगी। लेकिन यहाँ पर एक लाइन और लिख दिया गया है Supreem Court के द्वारा, यह न्यायालय उम्मीद करता है कि बिहार राज्य ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को दिए गए न्यायालय के फैसले को ध्यान में जरूर रखेगा। अब ऐसा नहीं हो जाए कि वहीं पे जाके कॉन्ट्राडिक्ट हो जाए सब चीज़ें, क्योंकि देखिए यहाँ पे तो साफ साफ एक चीज़ क्लियर है कि जो सीटेट अभ्यर्थी हैं और बीएड हैं और एक से पाँच के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं इनके नियम के अनुसार, जो कि यहाँ पे खारिज किया गया है। लेकिन यहाँ पर लाखों अभ्यर्थी हैं जो कि आवेदन किए हैं, एग्ज़ाम दिए हैं, तो यहाँ पर आखिर बिहार सरकार इसके ऊपर क्या पक्ष रखती है और क्या अध्यादेश लेकर आती है जिसमें कि ये सुधार कर सके, या फिर सरकारें जो हैं, अभी बिहार सरकार हो सकता है कि इसको निरस्त भी कर दें। डीएलएड वालों की संख्या इनके पास कम नहीं है, तो ये डीएलएड वालों को पहले रिक्रूट कर लेंगे यहाँ पे, अगर उसी में इनका seat full up fill up हो जाता है तो ये बीएड वालों को फिर क्यों ऐसा करेंगे। इसलिए अभी एक नोटिफिकेशन भी आप लोगों को जारी किया गया था कि बीएड अभ्यर्थियों को यहाँ पर जो है है ना, अपना, जैसे कि बहुत लोग डीएलएड और बीएड दोनों कर रखे हैं, है ना, तो जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं अपना और बीएड अभ्यर्थी भी हैं, तो वो जो है सर्टिफिकेट अपना चेंज कर सकते हैं, मतलब बीएड के थ्रू अप्लाई किए हैं तो वो अपना डीएलएड भी कर सकते हैं, वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो अभी उसका डेट दिया जाएगा आगे चलकर, ये सारी जानकारी हम आपको देते रहेंगे अपने चैनल के माध्यम से। तो ये जानकारियाँ जो है यहाँ पर इस वीडियो में यहाँ से अप टू डेट होकर आई हुई हैं दोस्तों, और यही सारा चीज़ जो है आपको इस पिटीशन में लिखा गया है, मतलब जो यहाँ पे अपडेट किया गया है, मैंने आपको जो भी एक सरल भाषा में समझाने का प्रयास किया है। और ये अट्ठाईस अगस्त को लेटर जारी हुआ है, ठीक है। अब इसमें कहीं भी बिहार की वैकेंसीज को जो है ना बोला गया है साफ साफ कि इसमें हम लोग कोई कमेंट नहीं करना चाहते हैं, और बिहार सरकार जो है ना, बिहार स्टेट जो है, उसके ऊपर हम लोग कोई we make no comment as regard the notification issued by the Bihar state, ठीक है। और यहाँ पे एक बात और लिखी गई है कि आ, जो भी बिहार सरकार है, ये बोला गया है the state of Bihar is not a party before the court in the petition. ये जाहिर सी बात है, ये नोटिफिकेशन पहले आया हुआ है, इसका कोई प्रभाव नहीं था, ये चल रहा था और मामले जो सामने रखे गए हैं उसके ऊपर भी विचार किया जा रहा है। अभी फाइनल डिसीजन नहीं आया है कि बीएड वाले सीधे बाहर। हाँ, ये जो है जो आपका आ, ये जो ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस के अनुसार जो है ना, ये उन अभ्यर्थियों को एन सी टी के उस गाइडलाइन के तहत जो है Supreem Court ने इनको बाहर किया है एक से पाँच में। अब बिहार सरकार के ऊपर इन्होंने जब कहा तो ये बोले कि ये कोई पार्टी नहीं है, बिहार सरकार कोई पार्टी नहीं है before the court in the petition. और ये भी बोला यहाँ पे कि हम लोग इस पर कोई भी टिप्पणी नहीं कर सकते हैं, इनके जो अधिसूचनाएं हैं या नोटिफिकेशन है है ना, इसके ऊपर हम लोग कोई भी कमेंट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये जो गाइडलाइन है उसको हमारा काटता नहीं है, क्षति नहीं पहुंचाता है, तो हम लोग इस पर बात नहीं करेंगे। तो फिलहाल अभी भी मामला जो है क्लियर नहीं है। बीएड वाले अभी भी यहाँ पे ऐसा नहीं कि नाराज़ हो जाएं, है ना, और डीएलएड वाले ऐसे नहीं है कि हमने ऐसी बात कह दी कि सर आप गलत समझा दिए यहाँ पे, तो ये भी चीज़ें नहीं कीजिएगा आप लोग आपस में। और आप ही सभी को टीचर बनना है, यहाँ पर ऑप्शंस बहुत सारे हैं बीएड वाले के पास, डीएलएड वालों के पास जो है ऑप्शन यही है एक, तो उनका रिक्रूटमेंट यहाँ बिहार सरकार सोच समझ के करवा रही है। बीएड सरकार डीएलएड के लिए चाहती है कि इनका पहले हम नोटिफिकेशन जो है अपने इस वीडियो के माध्यम से जो भी दिए हैं यहाँ पे भर लें उसको, जो इस बार नौकरियाँ आई हुई हैं, उसके बाद चर्चाएं होंगी और भी अपडेट आएंगे तो हम आप तक पहुँचाने का प्रयास करते रहेंगे। वैसे आपकी क्या राय है इस पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद।